Hello everyone, hello dear ATPians, welcome to ATP star. कैसे हो बच्चों? होपिंग दैट आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों mathematics for JEE main 2024 first attempt. आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स मैथमेटिक्स से बड़ा डरते हैं, लेकिन आज आपका डर खत्म होने वाला है बच्चों। जो ये लिमिटेड समय बचा है इसमें भी आप मैथमेटिक्स में सिग्निफिकेंट स्कोर कर सकते हो और अपने स्कोर को सिग्निफिकेंटली बढ़ा भी सकते हो। तो आपको टाइटल और थंबनेल से लग रहा होगा कि आज शायद हो सकता है सर कुछ लाए हैं। तो बच्चों आपके लिए आज मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ एक बहुत ही amazing young and energetic faculty जो आपको आज इस पर्टिकुलर वीडियो में गाइड करने वाली है और बहुत बहुत मजा आने वाला है बच्चों। तो आप सभी ओम सर को वेलकम करेंगे और वेलकम करने का तरीका क्या करना होता है, make sure you hit the like button for your support. And बच्चों कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको सर का सेशन कैसा लगा। आप जानते हैं यार ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आप सबका प्यार सपोर्ट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके बच्चों, so enjoy the session.
Hello students, मैं हूं OM JI AWASTHI और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है ATP STAR के इस प्यारे से यूट्यूब प्लेटफॉर्म में। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि हम लोग को पता है, अब JEE mains फर्स्ट अटेम्प्ट में बहुत ही कम दिन बचे हुए हैं, है ना। इस टाइम पर हम लोग को एक स्ट्रैटेजी फॉलो करनी पड़ेगी, अपना एक प्लान बनाना पड़ेगा जिसको फॉलो करके हम एक अच्छा स्कोर कर सकें, ठीक है ना। तो आज मैं यही स्ट्रैटेजी आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूं कि कैसे हम लोग को कौन-कौन से चैप्टर यहाँ पर लगाने होंगे जिससे हमारा स्कोर क्या मैक्सिमाइज हो सके। चलिए देखते हैं कैसे हम लोग करेंगे, क्या-क्या करेंगे, आइए देखते हैं। तो चैप्टर वाइज वेटेज की अगर मैं बात करूं तो मैथ्स भाई साहब, अगर मैं पूरे IIT JEE की बात करूं तो मैथ्स सबसे टफेस्ट सब्जेक्ट्स में एक है, है ना। बहुत सारे बच्चों की मैथ्स वीक होती है और आज मैं उसका रीजन भी बताऊंगा क्यों, क्यों मैथ्स सारे बच्चों की वीक होती है, मोस्टली बच्चों की वीक क्यों होती है। चलिए आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हाई वेटेज जो अपने पास चैप्टर्स आते हैं अपने JEE main में, वो पहले हम लोग देखते हैं कौन-कौन से चैप्टर वो होते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपने पास हाई वेटेज में आता है डिटर्मिनेंट एंड मैट्रिसेस, ठीक है। डिटर्मिनेंट मैट्रिसेस, थ्री डी ज्योमेट्री, ठीक। थ्री डी ज्योमेट्री ये अपने पास मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर में से एक है। पिछले प्रीवियस ईयर्स के अगर हम लोग क्वेश्चंस की बात करें तो बहुत सारे क्वेश्चंस थ्री डी ज्योमेट्री के हम लोग को वहां पर देखने को मिले थे, ठीक है ना। Sets, relation and functions, sequence and series और conic section. Sequence and series भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर ये क्या है, एक इंडिपेंडेंट चैप्टर है, ठीक है ना। ये अगर आपने लगा लिया तो सीधा-सीधा सवाल इसी से आता है, ठीक है ना। सीक्वेंस एंड सीरीज अच्छा चैप्टर है यहाँ पर। नेक्स्ट है अपने पास डेफिनेट इंटीग्रेशन। डेफिनेट इंटीग्रेशन के, अ, हर साल लगभग दो क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, ठीक है ना। एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव्स, ठीक है, binomial theorem, vectors, differential equations, ये सारे चैप्टर अपने पास आते हैं। बाइनोमियल थ्योरम भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है अपने लिए, ठीक है।
जी इंडिपेंडेंट है और प्रीवियस ईयर में अपने पास काफी सारे क्वेश्चंस हम लोग को बाइनोमियल थ्योरम से देखने को मिले थे। तो ये हाई वेटेज चैप्टर्स हैं, ठीक है। Continuity, differentiability and differentiation. Continuity, differentiability और डिफरेंशिएशन ये भी अच्छा चैप्टर है, स्कोरिंग है, यहाँ पर दो क्वेश्चन आते हैं। Permutation and combination, PNC. PNC अपने आप में एक इंडिपेंडेंट चैप्टर है, अगर आपको पीएनसी अच्छे से आता है तो वहां पर प्रोबेबिलिटी में भी यूज होगा ये पीएनसी, ठीक है ना। तो इसलिए पीएनसी को करना बहुत ही ज्यादा यहां पर जरूरी होता है, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। अब जब हमने ये सारे चैप्टर जो अपने प्रीवियस में हमने डिस्कस किए, तो ये भाई साहब चैप्टर किसी ना किसी टॉपिक पे या चैप्टर पर क्या है, डिपेंडेंट है, ठीक है ना। मगर आपको इनमें अच्छा स्कोर करने के लिए आपको पहले से कुछ ना कुछ चीजें यहां पर आनी चाहिए। तो वो कौन सी ऐसे टॉपिक्स हैं, कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं जो आपको पहले आने चाहिए, आज हम वो भी डिस्कस करेंगे, ताकि आपकी मैथ्स का जो फाउंडेशन है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाए, ठीक है ना। आइए देखते हैं। तो अपने पास हाई वेटेज चैप्टर हमने सब देख लिया अपने पास, ठीक है। आइए तो base of exam, base of exam, ठीक है ना, ठीक, वो हम लोग देखते हैं पूरा एग्जाम किस बेस पे, सारे चैप्टर्स जो है किस बेस पे चलेंगे। तो यहां पे देखिए, ये जो चैप्टर है ये पूरी मैथ्स के फाउंडेशन है। ये चैप्टर अगर आपको आते हैं तो आपको मैथ्स में कहीं दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आपने देखा होगा सवालों में कहीं ना कहीं ट्रिग्नोमेट्री यूज हो रही है, सीक्वेंस एंड सीरीज यूज हो रही है, पीएनसी भी यूज हो रही है, लिमिट्स भी यूज हो रही है। तो ये मैथ्स का क्या है, फाउंडेशन है। इसीलिए हम लोग को ये चैप्टर्स करना बहुत जरूरी है, तभी आप एक अच्छा स्कोर ला सकेंगे। इन चैप्टर्स को अगर आपने नहीं किया और आप चाहें कि आप डायरेक्ट वाले चैप्टर लगा लें और आप अच्छा स्कोर ला सकें, तो ऐसा मुमकिन नहीं है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं अपने पास trigonometry, trigonometry is most important chapter, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री किसी ना किसी फॉर्म में, किसी ना किसी सवाल में आपको मिल ही जाएगी। आपको सारे फॉर्मूले यहां पर पता होने चाहिए ट्रिग्नोमेट्री के, ठीक है ना। साइन थीटा, कॉस थीटा, ये सब जो आप पढ़ते हैं आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। उसकी आइडेंटिटीज, उसके फॉर्मूले जो भी बाकी हैं, ठीक है ना। क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी हर क्वेश्चन में कहीं ना कहीं फॉर्म हो जाती है, उसको सॉल्व करना, उसके क्या तरीके हैं, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये भाई साहब फाउंडेशन चैप्टर्स हैं मैथ्स के लिए, ठीक है ना। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, फिर उसके बाद फंक्शंस। फंक्शन बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर जगह यूज हो जाता है। Graphs, graphs of standard function, सारे फंक्शंस के हमें ग्राफ्स पता होने चाहिए, मॉडुलस के, है ना, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के, ये सारे ग्राफ हम लोग को पता होने चाहिए, ठीक है, तभी हम एक अच्छी परफॉर्मेंस अपने एग्जाम में दे पाएंगे, ठीक है। आइए फिर अपने पास सेट थ्योरी। सेट थ्योरी कई क्वेश्चंस में क्वेश्चन जो क्वेश्चन आता है उसमें लिखा ही होता है सेट थ्योरी के अकॉर्डिंग, ठीक है ना। अगर आपको सेट की थ्योरी नहीं आती है तो आप क्वेश्चन ही नहीं पढ़ पाओगे, कैसे सॉल्व करोगे, आगे बढ़ ही नहीं पाओगे, इसलिए सेट थ्योरी, ठीक है। एल्जेब्रिक इनइक्वलिटीज, एल्जेब्रिक इनइक्वलिटीज है ना, इनइक्वलिटीज सॉल्व करना आपको आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम में आपको नंबर्स पता होने चाहिए, कौन होल नंबर है, कौन सा क्या अपने पास रियल नंबर है, कौन क्या होता है कॉम्प्लेक्स नंबर, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए आपको, है ना। फिर इसके बाद होता है, तो अगर आप ये सारे चैप्टर्स यहां पर कंप्लीट करते हो तो आपका एक अच्छा फाउंडेशन यहां पर तैयार हो जाता है आगे की मैथ्स को पढ़ने के लिए और एक अच्छा स्कोर लाने के लिए, ठीक है ना। अब यहां पर हम लोग बात करें जैसे लिमिट्स, लिमिट्स अगर हम लोग बात करें यहां पर तो लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब मैंने हाई स्कोरिंग जहां पर हमने बताया था, हाई स्कोरिंग चैप्टर्स जहां पे डिस्कस किया था, वहां पे क्या था, कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी, जो कि आपको तभी आएगी जब आपको क्या आनी चाहिए, लिमिट आनी चाहिए। यही चीज मैं सेम चीज यहां पर आपसे बोल रहा हूं कि ये क्या है, फाउंडेशन चैप्टर्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। तो अगर आप सीधे उन चैप्टर्स पे जाओगे जो हाई वेटेज है तो नहीं कर पाओगे, फाउंडेशन आपका कंप्लीट होना चाहिए इतना, ठीक है ना। लिमिट्स हो गया अपने पास, है ना, डिफरेंशिएशन हो गया, ठीक है ना। अगर आपको जैसे बात करें डेफिनेट इंटीग्रेशन बहुत आता है, दो सवाल लगभग हर, हर बार आते हैं, है ना, definite integration. But definite integration तभी आप कर पाओगे जब आपको क्या आएगा, इनडेफिनेट इंटीग्रेशन। तो इनडेफिनेट इंटीग्रेशन यहां पर आपको पूरा बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। ये बात आपको समझ में आती है भाई, डेफिनेट पढ़ना है तो इनडेफिनेट आना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, वेक्टर्स। अब वेक्टर्स, भाई वेक्टर क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि थ्री डी ज्योमेट्री को अच्छे से करने के लिए जब तक आप वेक्टर्स को कंप्लीट नहीं करोगे तब तक आप कैसे कर पाओगे, है ना। इसलिए वेक्टर इज इंपॉर्टेंट। तो वेक्टर्स चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। ग्राफ ऑफ स्टैंडर्ड फंक्शन मैंने फंक्शन में ही आपको बता दिया था। डिटर्मिनेंट एंड मैट्रिसेस, ये अपने आप में एक इंडिपेंडेंट चैप्टर है जो आपको पता होना चाहिए और काफी सारे क्वेश्चंस हम लोग को देखने को यहां पर मिल जाते हैं। स्कोरिंग भी है, अच्छे से आप स्कोर कर लेंगे। सीक्वेंस एंड सीरीज, ये भी अपने आप में क्या है, इंडिपेंडेंट चैप्टर है और कई बार कई क्वेश्चंस में आपको यूज होता भी दिखाई पड़ेगा कि कहीं आपको एपी फॉर्म होती दिखा रही है, कहीं पे जीपी बन रहा है, तो ये सारी चीजें हम लोग को यहाँ पर ध्यान रखनी होंगी, ठीक है ना। तो सीक्वेंस एंड सीरीज आपस में, आ, अपने आप में क्या है, इंडिपेंडेंट है। ओके, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है अपने पास बाइनोमियल थ्योरम। बाइनोमियल थ्योरम भी मैं बता दिया, इंडिपेंडेंट है और हाई स्कोरिंग है, ठीक है ना। पीएनसी, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, एक सवाल तो आना ही आना है और परमुटेशन कॉम्बिनेशन आता है तो ये इसकी हाई प्रोबेबिलिटी है कि आपकी प्रोबेबिलिटी भी स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है ना। इसलिए पीएनसी आपको आना ही चाहिए, ठीक है ना। अच्छा चैप्टर, एक क्वेश्चन तो मिल जाता है, कभी कभार दो भी मिल जाते हैं। ये सारे अपनी हम लोग की यहाँ पर बातें हो गई कि फाउंडेशन चैप्टर्स क्या है मैथ्स के और कैसे आप यहाँ पर स्ट्रेटेजी को अपने बना सकते हो कि पहले आपको ये कवर करना है, इसके बाद आपको हाई वेटेज में जाना है, ठीक है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं स्ट्रेटेजी को, ठीक है ना। आइए देखते हैं।
अब स्टूडेंट्स की प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग उनकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर आपकी प्रिपरेशन के दो टाइप है। पहला टाइप है जिनने सिलेबस, जिन बच्चों ने सिलेबस 90% तक कर लिया है, है ना, या लगभग उनका पूरा पूरा सिलेबस हो गया है। इसका ये मतलब नहीं है कि मतलब ऐसे ही बस रगड़ दिया, अच्छे से कर लिया है, अच्छे से कर लिया। और कुछ ऐसे हैं जिनका 50% तक हुआ है, है या उससे भी कम है, तो उन्हें क्या करना है इस टाइम पर, कैसे इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करें जिससे आपका जो स्कोर है वो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमाइज हो सके, है ना। ये चीज़ हम लोग को यहाँ पर समझनी होगी। आइए देखते हैं। तो पहले टाइप वन वाले जिनका सिलेबस जो है 90% से ऊपर हो गया है, सिलेबस जो है 90% से ऊपर है, ठीक है, कैसे करेंगे वो? वो लोग ऐसे करेंगे कि उन्हें पूरा का पूरा जो सिलेबस है, इंटायर सिलेबस है, वो तो करना ही करना है। जो भी चीजें आपकी हट गई हैं, रिड्यूस हो गई हैं, उन पे आप टाइम वेस्ट ना करिए। अच्छा, जो जैसे जो चैप्टर्स ऐसे हैं जैसे मैथमेटिकल रीजनिंग है ना, और इंडक्शन वाला जो चैप्टर था, मैथमेटिकल इंडक्शन वाला, वो पूरा का पूरा हट गया, तो इन चैप्टर्स को आप छोड़ सकते हो, बाकी आप कुछ ना छोड़ो, क्योंकि मैथ्स क्या है, आपस में सब कनेक्टेड है, सब कुछ जुड़ा हुआ है, आप ज्यादा कुछ छोड़ नहीं सकते हो यहाँ पर, है ना। आप सब पढ़ लो, ठीक है ना, क्योंकि आपका पहले से सिलेबस इतना कंप्लीट है, तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पर छोड़ना सही बात नहीं है। आप पूरा सिलेबस पढ़ लो, पूरा रिवाइज कर लो, ठीक है ना। हाँ, स्टडी इंटायर सिलेबस और डू नॉट निगलेक्ट रिवीजन। भाई साहब, रिवीजन ही एक ऐसी चीज है जो आपको अपने आप में क्या देती है, कॉन्फिडेंस देती है। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तभी आप पेपर में एक अच्छा काम कर पाएंगे, एक अच्छा स्कोर ला पाएंगे, ठीक है ना। तो रिवीजन बहुत मस्त है, रिवीजन आपको करना ही करना है। आप चाहे सब कुछ कर लें और अगर आपने रिवीजन नहीं किया उस एंड टाइम पर एग्जाम के पहले, तो भाई साहब मार्क्स लाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि चीजें ध्यान नहीं रहती हैं, हम लोग को बार-बार प्रैक्टिस करनी पड़ती है तभी अपने दिमाग में कोई चीजें जा पाती हैं, ठीक है। इसलिए रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आइए फिर डू नॉट रिलैक्स। अब आपको ये भी रिलैक्स भी नहीं रहना कि भाई अपना तो सारा सिलेबस हो गया, अपने को कोई टेंशन नहीं, ना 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 ना, आपको लगातार टेस्ट देने हैं, आपको टेस्ट सीरीज फॉलो करनी है, है ना। जो भी टेस्ट सीरीज, हमारे यहाँ भी टेस्ट सीरीज चल रही है एओटीएस, वो आप ले सकते हैं, अच्छे से अच्छे टेस्ट दीजिए वहां पर, है ना, अच्छा स्कोर चेक करिए, मॉक टेस्ट लगातार आप दीजिए, तभी आपका स्कोर एक बढ़िया स्कोर आ सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहां पर फॉलो करनी है। ओके, आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। अब जो ऐसे स्टूडेंट है जिनका जो सिलेबस है वो क्या है, 50% के अप्रॉक्स है या उससे भी कम है, तो वो लोग क्या करेंगे, वो लोग क्या कर सकते हैं? तो वहां पे सबसे पहली बात तो है कि आप अपना जो है सिलेबस है वो कंप्लीट करने की कोशिश करिए, पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश करिए और हैंड रिटन नोट ही बनाइए, क्योंकि रिवीजन के टाइम पर अगर आपने खुद से ही नोट्स बनाए हैं ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। आप फटाफट रिवीजन कर सकते हो। आपने अच्छे अच्छे सवाल लिख रखे हैं मैथ्स के, उन्हें देख लिया, कॉपी में पलट लिया, है ना, तो आपके माइंड में आ जाता है कि ये वाला सवाल ऐसे हुआ था, है ना, दिमाग में आ जाती है ये चीज़। तो रिवीजन प्रोसेस को बहुत अच्छे तरीके से आपको करना है। ओके, नेक्स्ट क्या है, give regular test and analyse, है ना। गिव रेगुलर टेस्ट, भाई टेस्ट देना दोनों के लिए जरूरी है। आप अगर 90% आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया तो भी आपको इसमें नहीं आना कि हाँ मेरा तो सब हो गया है, अब टेस्ट टेस्ट क्या देने की जरूरत ना। टेस्ट दोनों लोगों को देने की जरूरत है, क्योंकि टेस्ट ही एक ऐसी चीज है जो आपको बताती है कि आप किस लेवल पर हो, आप कहां एग्जिस्ट कर रहे हो, आपको कितनी मेहनत करनी है, ठीक है ना। तो टेस्ट देना भाई साहब बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, चलिए, और रिवीजन प्रॉपरली, दोनों के लिए बातें हैं भाई साहब। रिवीजन बिना कुछ नहीं होने वाला है इस दुनिया में, आ, आ, ना बिल्कुल नहीं। रिवीजन तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि आप रिवीजन नहीं करोगे तो आप फिर कॉन्फिडेंस आपका लो हो जाएगा, यार मैंने पढ़ा था बट अभी याद नहीं आ रहा, ये सारी बातें हो जाती हैं। इसलिए रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। ओके, बी हाईली फोकस्ड। अब जब सिलेबस नहीं कंप्लीट है तो फोकस, अपना फोकस नहीं खोना है। हाँ, एग्जाम करना है, एग्जाम देना है, अच्छे अच्छे स्कोर लाने हैं, अच्छे मार्क्स लाने हैं, इस पूरे इंटेंशन के साथ एग्जाम देना है। हाईली फोकस, जुट जाओ। अभी जितना भी टाइम बचा है पूरा अपना झोंक दो, स्टडी में झोंक दो, ठीक है ना। अभी कुछ नहीं, सारी चीजें बाद में होंगी, पहले मैं एग्जाम निकालूंगा। क्योंकि अगर आपको एडवांस क्लियर करना है तो मेंस की टेंशन आपको इसी जनवरी वाले अटेम्प्ट में ही बिल्कुल खत्म कर देनी है। आप अगर प्योरली एडवांस देना चाह रहे हो, यहां पर आपकी टेंशन खत्म हो जाएगी, आप आराम से तैयारी करेंगे एडवांस की, है ना। फिर आपको अप्रैल वाले अटेम्प्ट के लिए इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। ओके, जो मैंने यहां पर आपको डिस्कस करी, ठीक है ना, इनको आप फॉलो करें अच्छे से। हमारे यूट्यूब चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। Thank you so much.